नमस्कार कक्षा 10 exercise 6.8 का प्रशन 2 हम करने जा रहे हैं निम्नलिकित युगमों के दो भिन भिन उधारन दीजिए बच्चो इसका हम प्रथम भाग कर रहे हैं जो की है समरूप आकरितियों तो हमने समरूप आकरितियों के दो उधारन देने हैं तो बच्चो सभी वृत सभी वृत जो होंगे एक दूसरे के समरूप होंगे देखिए इस प्रकार से ये जितने भी वृत हैं ये एक दूसरे के जैसे ही दिखाई देंगे समरूप ही हैं इसलिए पहला उधारन है सभी वित इसी प्रकार समरूप अक्रितियों का दूसरा उधारन होगा सभी वर्ग दिखिए यह एक वर्ग है यह दूसरा वर्ग है यह तीसरा वर्ग है इस प्रकार से आप देखेंगे जितने भी वर्ग होंगे उन सभी में चारो चारो कौन 90-90 डिक्री के होंगे उनकी भुजाएं आपस में बराबर होंगी तो यह सरवांगसम तो नहीं है लेकिन समरूप है एक ही रूप के हैं एक जैसे ही है तो समरूप अकरितियों के हमने दो उधारन देने थे इनमें पहला उधारन होगा सभी व्रित और दूसरा उधारन है सभी वर्ग आईए इस प्रेशन का हम दूसरा बाद देखते हैं ऐसी अकरितियां जो समरूप नहीं है अब हमने ऐसी अकरितियां देखनी हैं जो एक दूसरे के समरूप नहीं होती है तो देखे बच्चो हम लिखते हैं एक वर्ग और एक वरित तो देखे वर्ग होगा इस प्रकार का वरित होगा इस प्रकार का तो यह आपस में समरूप नहीं है इसी प्रकार इसका दूसरा उधारन हम लिख सकते हैं एक विशम बाहुत रिबुच बच्चो विशम बाहुत रिबुच वो होता है जिसके कोई भी बुजा बराबर नहीं होती और एक सम बाहुतरी बुज सम बाहुतरी बुज वो होता है जिसकी सभी बुजाएं आपस में बराबर होती है तो देखिए जो विशम बाहुतरी बुजा है वो किसी भी तरीके का हो सकता है कैसा भी हो सकता है ऐसा भी हो सकता है वो जिसकी कोई भी भुज़ आपस में बराबर नहीं है और जो सम बाहुतरी भुज़ है वह इस प्रकार का होगा जिसमें तीनों भुज़ाएं आपस में बराबर होगी तो ये आपस में दोनों ही समरूप नहीं है तो देखा आपने इस प्रश्ण के माध्यम से हमने समरूप आकरितियों के उधारन और जो समरूप नहीं है उनके उधारन हमने इस प्रश्ण के माध्यम से सीखे हैं आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको समरूप आकृतियां और समरूप नहीं आकृतियां अच्छे से समझाई होंगी इस प्रश्णावली के बाकी प्रश्णों को अच्छे से समझने के लिए आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके वहाँ पर बाकी प्रश्णों के वीडियो देखकर उन्हें अच्छे से समझ स धन्यवाद